झारखंड B.ED के लिए अब तक का सबसे बेस्ट बुक के बारे में बात की जाए तो ये बुक है चक्षु प्रकाशन के द्वारा प्रकाशित किया गया है। ठीक है, इस बुक का यही खासियत है कि इसमें झारखंड B.ED के सिलेबस के अनुरूप टोटल डिस्कशन व्याख्यात्मक ढंग से किया गया है। इसके साथ साथ इसमें 2000 से भी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न इसमें पहले से उपलब्ध कराए गए हैं और जिसके साथ साथ इसमें पिछले दो वर्षों का सोल्व पेपर डिस्कस किया गया है। इस बुक को यदि आप ऑर्डर करना चाहते हैं तो इस बुक का लिंक इस वीडियो के DESCRIPTION में दिया गया है। AMAZON और FLIPKART यानी कि दोनों माध्यमों पर ये ऑलरेडी उपलब्ध है दोस्तों, या हमारे दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
दोस्तों, jsscpariksha और jsscpariksha में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो आज हम लोग झारखंड सामान्य ज्ञान के अगले अध्याय के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिस अध्याय का नाम है दोस्तों झारखंड का सांख्यिकीय उपस्थापन। ठीक है, तो चलिए हम लोग इस चैप्टर को आरंभ करते हैं। देखिए, शुरू में हम यहाँ से जो है वो मैप दिया हुआ है जो कि ब्लैक एंड वाइट फॉर्म में है, तो यहाँ से हम लोगों को विस्तृत जानकारी जो है वो नहीं मिल पाएगा। हम लोग इस मैप को एक रंगीन मैप के द्वारा डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, तो अभी हम लोग इस आ, तीनों जो पेज है इन तीनों पेज को हम लोग स्किप करते हैं। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। हम लोग डायरेक्ट अब टेबल पर आ गए हैं। देखिए, कोयला उत्पादन में यदि ऑल ओवर झारखंड का रैंक बात करेंगे तो कितना है, तो पहला स्थान पर है। उसी प्रकार लौह अयस्क में दूसरा स्थान पर है। एपेटाइट रॉक फॉस्फेट में टोटल दूसरा स्थान है ऑल ओवर India में। कोबाल्ट का दूसरा स्थान है, रजत अयस्क का दूसरा स्थान है, तांबा अयस्क का तीसरा स्थान है और काइनाइट का तीसरा स्थान है। बाकी यहाँ पास दिया हुआ है कि ऑल ओवर India में वो संसाधन कितने मात्रा में उपलब्ध है और झारखंड में वो अभी प्रेजेंट में कितने मात्रा में उपलब्ध है। ऑल ओवर झारखंड भारत में झारखंड का शेयर कितना है वो परसेंटेज में हिसाब से यहाँ पास दिया हुआ है। ठीक है, उसी के बारे में है यहाँ से टेबल। देखिए आगे है, देखिए सीसा, सीसा तीसरा स्थान है ऑल ओवर India में, अहद तीसरा स्थान है और फायर फायर क्ले में चौथा स्थान है, क्वार्ट्ज और सिलिका में छठा स्थान है, बेंटोनाइट में चौथा स्थान है, बॉक्साइड में सातवां स्थान है, चाइना क्ले में छठा स्थान है और अस्पतीय में छठा स्थान है। गहरा लाल रंग में, तो गहरा लाल रंग की अगर बात करेंगे तो उसमें छठा स्थान है, मैग्नेटाइट में आठवां स्थान है, बायराइट्स में आठवां स्थान है और सेल खड़ी में दसवां स्थान है, डोलोमाइट में तेरहवां, चूना पत्थर में सत्रहवां, क्रोमाइट में पाँचवां, मैग्नीज अयस्क में छठा और निकल में दूसरा। देखिए आगे है इसी प्रकार सोने के अयस्क में तो नौवां स्थान है, गेरू में सातवां और वर्मिकुलाइट में पाँचवां, अबरख में छठा और काला ग्रेनाइट में तीसरा स्थान है। ठीक है, यहाँ पास ये जो है ये जीरो यहाँ पास नहीं है दोस्तों। यदि आप लोग इसको राइट डाउन कीजिएगा तो यहाँ पास जीरो राइट डाउन मत कीजिएगा। ठीक है, ये वाला जीरो। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है झारखंड में ऊर्जा क्षेत्र के बारे में। तो झारखंड में चार ऊर्जा क्षेत्र है, जो कि पहला है झारखंड ऊर्जा विकास निगम limited J U V N L, दूसरा झारखंड ऊर्जा उत्पादन निगम limited J U U N L, तीसरा झारखंड बिजली वितरण निगम limited J B V N L, चौथा झारखंड ऊर्जा संचरण निगम limited J U S N L. आगे है झारखंड की जनसांख्यिकी। देखिए कुल यदि बात करेंगे झारखंड में तो रूरल जो है लगभग छिहत्तर परसेंट है और चौबीस परसेंट लगभग शहरी आदमी है, ठीक है। जनसंख्या वृद्धि गांव देहात में बात करेंगे तो साढ़े उन्नीस परसेंट वृद्धि हुई है और अर्बन इलाका में लगभग साढ़े बत्तीस परसेंट। नौ सौ साठ यहाँ का जो शिशु सॉरी लिंगानुपात है ग्रामीण परिवेश का और नगर का नौ सौ आठ। शिशु लिंगानुपात नौ सौ बावन है और शहर का नौ सौ चार। और शिशु जो है वो वृद्धि जो है लगभग लगभग सत्रह परसेंट और उधर साढ़े बारह परसेंट। औसत जो साक्षरता है वो गांव का बासठ दशमलव चार है और इधर का तिरासी दशमलव तीन है। पुरुष साक्षरता दर चौहत्तर मतलब साढ़े चौहत्तर परसेंट है और शहर का लगभग नाइन्टी परसेंट के आसपास। महिला साक्षरता दर उनचास दशमलव सात पाँच और ये अर्बन का छिहत्तर दशमलव एक सात परसेंट है। आगे है बच्चों की आबादी। तो बच्चों की आबादी के बारे में यहाँ पास दिया हुआ है छः से लेकर के ग्यारह, ग्यारह से चौदह और छः से चौदह और चौदह से छः, इधर जो है उसका जनसंख्या दिया हुआ है, ठीक है। उसी प्रकार से जन्म दर और मृत्यु दर का आगे टेबल यहाँ पास दिया हुआ है दो हज़ार एक से लेकर के दो हज़ार ग्यारह तक में, और यहाँ पास वो भी दिया हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है ग्रामीण सांख्यिकी के बारे में। देखिए कुल ग्रामीण जनसंख्या यदि बात करेंगे तो दो सौ नौ दशमलव पाँच दो लाख में है ये। कुल अनुसूचित जाति की जनसंख्या बात करेंगे तो उनचालीस दशमलव आठ पाँच लाख जो है वो लगभग बारह परसेंट के आसपास है। कुल अनुसूचित जनसंख्या जनजाति के जो जनसंख्या है ग्रामीण इलाका वाला वो इकतीस परसेंट के आसपास है। और सीमांत कार्यकारी जनसंख्या का प्रतिशत सोलह दशमलव दो तीन परसेंट है। किसानों की संख्या लगभग साढ़े तैंतालीस परसेंट है। कृषि श्रम का प्रतिशत लगभग तैंतीस परसेंट के आसपास है। और परिवारों की संख्या टोटल तो सैंतीस दशमलव तीन सात लाख है। और काम भागीदारी दर जो है लगभग वो इकतालीस परसेंट के आसपास है लगभग। आगे है शहरी सांख्यिकी में तो शहरी जनसंख्या टोटल जो है वो लगभग चौबीस परसेंट के आसपास है दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार। और दो सौ अट्ठाईस यहाँ का जो छोटा और मध्य शहर है लगभग दो सौ अट्ठाईस है। और शहरी जनसंख्या वृद्धि दर दो दशमलव तीन परसेंट प्रति वर्ष वृद्धि मानी जाती है। आगे है जनजातीय सांख्यिकी। देखिए अनुसूचित जनजाति का परसेंट लगभग छत्तीस छब्बीस परसेंट है।
अनुसूचित जिले बारह जिले और तीन जिले के चार चार प्रखंड है। अधिसूचित जनजाति बत्तीस है, अधिसूचित आदिम जनजाति आठ है। जनजाति उपयोजन अनुसूचित जनजाति की संख्या इकहत्तर दशमलव आठ एक लाख में है। अनुसूचित जाति की संख्या उनचालीस दशमलव आठ पाँच लाख में है। और राज्य की कुल जनसंख्या की अनुसूचित जाति का परसेंट बारह परसेंट है। अधिसूचित जनजाति प्रखंडों की संख्या एक सौ बारह है। चलिए आगे यहाँ पास दिया हुआ है कि जनजातीय उपयोजना, ठीक है, मतलब ऐसे जिला जहाँ पास टीएसपी वाला जिला है, ठीक है, उसके प्रखंड के बारे में यहाँ पास दिया हुआ है, ठीक है। तो ये ज़्यादा उतना इम्पोर्टेंट है नहीं। चलिए आगे बात करेंगे तुलनात्मक विकास के परिदृश्य से बात करेंगे तो देखिए कुल जनसंख्या जो है वो मिलियन में दिया हुआ है बत्तीस दशमलव नौ आठ मिलियन। राष्ट्रीय जो है वो एक सौ इक्कीस जीरो दशमलव पाँच छः मिलियन दिया हुआ है। ग्रामीण जो है पचहत्तर दशमलव लगभग छिहत्तर परसेंट के आसपास है और इधर जो है वो लगभग सड़सठ परसेंट के आसपास है। शहरी जो है वो चौबीस परसेंट है और इधर जो है इकतीस परसेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है यहाँ पास अनुसूचित जनजाति, ठीक है, अनुसूचित जनजाति के बारे में यहाँ पास दिया हुआ है। एक साइड ऑल ओवर झारखंड की बात किया जा रहा है, ऑल ओवर एक साइड इंडिया का बात किया जा रहा है, ठीक है। तो हम लोग सिर्फ अभी बात करेंगे ओनली फॉर झारखंड का। तो छब्बीस परसेंट एस टी है, एस सी बारह परसेंट है और जनसंख्या जीरो से छः लगभग साढ़े सोलह परसेंट है। दस की वृद्धि बाईस दशमलव तीन चार परसेंट है। लिंगानुपात नौ सौ उनचास है। छोटा बच्चा में लिंगानुपात नौ सौ तैंतालीस है। बीपीएल चौवन है। सिंचाई की व्यवस्था की बात करेंगे, आवृत क्षेत्र उनतीस परसेंट है, साढ़े उनतीस परसेंट। कुल बुआई क्षेत्र लगभग बत्तीस परसेंट है और वन आवरण जो है वो उनतीस दशमलव सात छः परसेंट है, ठीक है। चलिए आगे बात करेंगे यहाँ पर स्वास्थ्य संबंधित, तो ये अधोसूचित जन्म दर जो है वो चौबीस दशमलव छः है, मृत्यु दर छः दशमलव आठ है, शिशु मृत्यु दर जो है वो छत्तीस है और मातृत्व मृत्यु दो सौ उन्नीस है। टी एफ आर जो है दो दशमलव सात है। पूर्व टीकाकरण उनहत्तर लगभग सत्तर परसेंट के आसपास है। साक्षरता छियासठ दशमलव चार एक है। पुरुष का छिहत्तर दशमलव आठ चार है, महिला का छप्पन दशमलव दो एक है और अनुसूचित जाति का छः से ऊपर का छियासठ दशमलव सात परसेंट के आसपास है और अनुसूचित जनजाति का अंठावन दशमलव नौ परसेंट के आसपास है, ठीक है। और जिला में यदि सिंचाई व्यवस्था की बात करेंगे तो पलामू गढ़वा लातेहार में लगभग चौबीस परसेंट के आसपास सिंचाई होता है। देवघर में चौदह दशमलव दो दो परसेंट, गोड्डा में चौदह परसेंट, हजारीबाग में दस परसेंट, दुमका जामताड़ा में नौ साढ़े नौ परसेंट, लोहरदगा में लगभग नौ परसेंट, धनबाद बोकारो में दो परसेंट, गिरिडीह में लगभग सात परसेंट, रांची में छः दशमलव एक दो परसेंट, पूर्वी सिंहभूम में पाँच परसेंट, पूर्वी सिंह पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला में चार परसेंट, साहेबगंज पाकुड़ में तीन दशमलव आठ छः परसेंट और गुमला सिमडेगा में लगभग साढ़े दो परसेंट, ठीक है। चलिए आगे बात करेंगे इसके बाद कि आ, खेती की जाने वाली भूमि की संख्या, आकार व श्रेणी में यहाँ पास दिया हुआ, एक साइड आकार दिया हुआ है, एक साइड संख्या दिया हुआ है, क्षेत्र दिया हुआ है, प्रतिशत यहाँ पास दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पास आप इसका स्क्रीनशॉट अवश्य कर ले, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। टोटल भूमि की बात करेंगे तो लगभग अड़तीस लाख हेक्टेयर है। हम लोग की ये जानना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बाकी इसमें कोई इम्पोर्टेंट वैसे है नहीं, ठीक है। चलिए आगे है दूध, अंडा और मांस उत्पादन में। तो दूध, अंडा और मांस उत्पादन में जो फिलहाल वाला टेबल है उसको आप लोग देख लीजिए, उसके बाद स्किप करते हैं इसको। देखिए 2020-21 में जो दूध अनुमानित है वो यहाँ पास मीट्रिक टन में दिया हुआ है, छब्बीस दशमलव आठ तीन मीट्रिक टन है। अंडा का यहाँ पास टेबल खाली है और मांस जो है लगभग सड़सठ दशमलव दो पाँच मीट्रिक टन में दिया हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखिए अंडा वाला भी जस्ट इसी के आसपास होगा, ठीक है, लगभग 700 मीट्रिक टन के आसपास होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है प्रस्तावित विद्युत परियोजना के बारे में। तो पतरातू परियोजना 220 मेगावाट क्षमता है उत्पादन करने का, चांडिल बांध 8 मेगावाट और मेजिया परियोजना 630, मैथन गैस टरबाइन परियोजना 90, बोकारो तेनुघाट बांध एक और उत्तरी कोयल जल विद्युत परियोजना 12। स्वामित्व स्थापित विद्युत क्षमता मेगावाट में दिया हुआ है, ठीक है। ताप है, जल विद्युत है और रिन्यूएबल है और कुल है, टोटल है। राज्य सरकार का 420 ताप और जल विद्युत 130 और रिन्यूएबल चार दशमलव जीरो पाँच, टोटल पाँच सौ चौवन, ठीक है। उसी पर केंद्र सरकार का है टोटल यहाँ पास तेरह सौ सैंतीस और निजी जो है वो लगभग छः सौ तेईस है। चलिए आगे है खरीफ फसलों के क्षेत्र वर्षवार विवरण यहाँ पास हेक्टेयर में दिया हुआ है, ठीक है। तो खरीफ फसल के लिए हाल वाला देख लीजिए हम लोग 2020 से 21 वाला। धान का जो हो रहा है वो 1750 हेक्टेयर में किया जा रहा है और बजरा बीस दशमलव सात पाँच हेक्टेयर में और दो सौ पचासी दशमलव आठ दो हेक्टेयर में मक्का किया जा रहा है, चार सौ चौवालीस हेक्टेयर में दाल किया जा रहा है और छत्तीस हेक्टेयर में तिलहन चीज़ें की जा रही है। उसी प्रकार से यहाँ पास 2021-22 का भी दिया हुआ है, तो 1711 हेक्टेयर में वो धान दिया गया है, ठीक है। और सोलह सौ उनचास वाला में यहाँ पास बाजरा दिया है, उसके बाद मक्का दिया है दो सौ उनहत्तर में, उसके बाद दो सौ छप्पन में जो है वो अरहर किया जा रहा है, तिलहन चीज़ उनतीस हेक्टेयर में किया जा रहा है, ठीक है। आगे है खरीफ फसल के दौरान उर्वरक में वर्षवान खपत कितना किया जा रहा है, आखिर उर्वरक जो है कितना दिया जा रहा है उस फसल में, वो टन में दिया हुआ है। तो 2021-22 का देख लेंगे, यहाँ पास एक लाख छत्तीस हज़ार नौ सौ तिरसठ टन यूरिया दिया जा रहा है खरीफ फसल में, ठीक है। उसी प्रकार छप्पन हज़ार चार सौ अट्ठाईस टन डीएपी दिया जा रहा है खरीफ फसल में। तैंतीस हज़ार पाँच सौ बयासी एन पी के एस दिया जा रहा है। ये सब जो है ये सब उर्वरक है। उसी प्रकार एम ओ पी चौंतीस सौ तैंतालीस दिया जा रहा है। टोटल बात करेंगे तो दो लाख तीस हज़ार चार सौ सोलह टन जो है वो टोटल उर्वरक दिया जा रहा है, ठीक है। उसी प्रकार रबी फसल में कितना टन उर्वरक हम लोग दे रहे हैं उसके बारे में है। तो रबी फसल में टोटल उर्वरक लगभग जो है वो बिरासी सौ नब्बे यूरिया है, डी ए पी दो हज़ार दस है और एन पी के एस आठ सौ इकहत्तर है। मोप के बारे में यहाँ पास नहीं है और टोटल जो है ग्यारह हज़ार एक सौ इकहत्तर है, ठीक है, जिस समय तक ये बुक प्रिंट हुआ था उस समय के अनुसार से। आगे है स्थिर कीमतों पर प्रति व्यक्ति आय की बात करेंगे तो स्थिर कीमतों पर प्रति व्यक्ति आय में यदि हम लोग बात करेंगे तो झारखंड जो है वो ग्यारहवां स्थान पर है। इसका जो प्रति व्यक्ति आय यदि हम लोग निकालेंगे तो दो हज़ार अठारह उन्नीस से प्रति व्यक्ति आय की हम लोग यदि बात करेंगे तो वो जो है दिया हुआ है यहाँ पास, वो कितना है तो लगभग छब्बीस है, ठीक है। अंतर निकाला गया तो दो हज़ार अठारह से लेकर के दो हज़ार उन्नीस के बीच में, ठीक है। चलिए तो हम लोग अब आगे बढ़ते हैं यहाँ से। तो मेनली जो है हम लोग का आज का जो क्लास है बहुत ही छोटा रहा, क्योंकि ये भी जो टेबल दिया हुआ है ऑल ओवर इंडिया का दिया हुआ है, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आपको अगर इंपॉर्टेंट लग रहा है तो आप इसका स्क्रीनशॉट आसानी से आप ले सकते हैं, ठीक है। एक चार्ट ये हो गया, ठीक है, और दूसरा चार्ट यहाँ पास ये हो गया, ठीक है। इन दोनों का आप स्क्रीनशॉट कर लें, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद।